हाय, मैं Deepak Panday आप सभी का Pariksha Manthan के ऑफिशियल YouTube channel पर स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, जैसे कि हम लोगों ने पहले क्लास में देखा था, टॉपिक सिलेबस के इंट्रोडक्शन के बारे में बात किया था कि बेसिकली हम लोग को पॉलिटी के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, जिसमें हम लोग आज हम लोग का जो टॉपिक्स होंगे, हम लोग किन-किन मुद्दों में बात करेंगे, जिसमें हम लोग देखेंगे अनुसूचियों के बारे में, अनुसूचियाँ शेड्यूल के बारे में बात करेंगे। फिर उसके बारे में उसके बाद हम लोग देखेंगे संसदीय व्यवस्था, पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में देखेंगे। उसके बाद अध्यक्षीय व्यवस्था, प्रेसिडेंशियल सिस्टम के बारे में बात करेंगे। उसके बाद संघात्मक व्यवस्था, फेडरल सिस्टम और एकात्मक व्यवस्था, यूनिटरी सिस्टम के बारे में हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। तो आइए जो है सबसे पहले हम लोग शेड्यूल के बारे में देखते हैं, अनुसूची के बारे में देखते हैं। पीटी में प्रीलिमिनरी एग्जाम में जो है इससे अक्सर क्वेश्चन क्या करे जाते हैं, पूछे जाते हैं। संविधान में अनुच्छेद, अनुसूची एवं भाग, इसमें हम लोग देखेंगे कि जब संविधान बन के तैयार हुआ तो मूल संविधान में, मूल संविधान में इनकी क्या स्थिति थी और वर्तमान में क्या स्थिति है। वर्तमान संविधान जिसमें हम लोग देखेंगे अनुच्छेदों की संख्या, अनुसूची, भाग, पार्ट। तो अनुच्छेद की संख्या कितनी थी? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद। मूल संविधान में अनुच्छेदों की संख्या कितनी थी? तीन सौ पचानवे।
वर्तमान में कितने हैं? वर्तमान में 445 प्लस। अगर आप आर्टिकल और सब आर्टिकल काउंटिंग के लेवल पे जाएंगे तो जो है भारतीय संविधान में 445 प्लस आर्टिकल्स क्या होते हैं, दिखाई देते हैं। जबकि मूल संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी थी? तो 8 अनुसूचियां थी। नंबर ऑफ शेड्यूल कितने थे? तो 8 प्रकार की अनुसूचियां थी। अब वर्तमान में कितने हो गए हैं? 12 अनुसूचियां हो गई हैं। भाग जो थे 22 पार्ट थे और वर्तमान में कितने हो गए हैं, गणना की दृष्टि से काउंटिंग के लेवल पे आप आएंगे तो 25 पार्ट हो गए हैं, जिसमें फोर ए, नाइन ए और फोर्टीन ए, चौदह ए, ये क्या हुए हैं, सब पार्ट क्या हुए हैं, ऐड किए गए, जिसमें फोर ए के अंतर्गत हम लोगों ने फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में बात किया था, नाइन ए में जो है पंचायतों के बारे में और चौदह ए में जो है प्रशासनिक अधिकरण एडमिनिस्ट्रेशन ट्रिब्यूनल के बारे में बात किया गया था। जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मूल संविधान में ऐसे ही ऑप्शन बना देता है कि मूल संविधान में अनुच्छेदों की संख्या कितनी, अनुसूचियों की संख्या कितनी और कितने भाग थे, तो इसको आप लर्न कर लीजिए। तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूची और बाईस भाग। जबकि वर्तमान में काउंटिंग के लेवल पे आएंगे तो अनुच्छेद जो है 445 प्लस, अनुसूचियों की संख्या जो है 12 और कितने भाग हो गए, पार्ट और सब पार्ट को मिला देंगे तो 25। लेकिन अगर आप आएंगे पार्ट की बात करेंगे तो वास्तव में है 22 पार्ट और अनुच्छेदों की संख्या कितनी है, तीन सौ पंचानवे। आज भी अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे हैं, लेकिन अगर इसमें सब आर्टिकल्स को आप ऐड कर देंगे तो 445 प्लस आर्टिकल्स के आसपास आपको इसमें दिखाई देंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग। अब हम लोग अनुसूची के बारे में देख लेते हैं और अनुसूची बताया कि हमने जो है कितनी अनुसूचियां हैं, तो अनुसूचियों की जो संख्या है ट्वेल्व अनुसूचियां हैं। और यहाँ से क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं कि कौन-कौन से अनुसूची में कौन-कौन से सब्जेक्ट के बारे में बात किया गया है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन यहाँ से एक दो ठो दिख जाते हैं, तो अनुसूची और दूसरे तरफ हम लोग देखेंगे विषय सब्जेक्ट, तो जिसमें प्रथम अनुसूची या फर्स्ट अनुसूची में किसके बारे में बात किया गया है, तो प्रथम अनुसूची में संघ एवं संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र, संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र। ये प्रथम अनुसूची में कौन सा सब्जेक्ट है? संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र। दूसरी अनुसूची, दूसरी अनुसूची में वेतन के बारे में बताया गया है। ये किसके वेतन के बारे में? जो संवैधानिक पदों पर बैठे व्यक्ति हैं उनके वेतन, जैसे राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, राज्यपाल, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश, कैग, ऐसे पदों पर बैठे व्यक्तियों के वेतन एवं भत्तों के बारे में दूसरी अनुसूची में बात किया गया है, जिसको सैलरी के नाम से हम लोग जानते हैं। तीसरी अनुसूची, तीसरी अनुसूची में ओथ, शपथ के बारे में बताया गया है। शपथ, यही व्यक्ति जिनके वेतन के बारे में हम लोग दूसरी अनुसूची में बात किए, वही जो है ओथ के बारे में बात किया गया है। तीसरी अनुसूची में शपथ के बारे में बताया गया है। चौथी अनुसूची, चौथी अनुसूची में राज्यसभा में, राज्यसभा में सीटों का आवंटन, राज्यसभा में सीटों का आवंटन। तो अगर चौथी अनुसूची में कौन सा सब्जेक्ट दिया गया है? चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों के आवंटन से संबंधित बात की गई है। तीसरी अनुसूची में शपथ के बारे में बताया गया है। दूसरी अनुसूची में वेतन के बारे में बताया गया है। और फर्स्ट अनुसूची जो प्रथम शेड्यूल है उसमें संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र के बारे में बात किया गया है। यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं कि दूसरी अनुसूची में कौन से विषयों को रखा गया है, या तीसरी अनुसूची में किसके लिए बात किया गया है, या चौथी अनुसूची में किसके लिए बात किया गया है। तो ऐसे जो है सब्जेक्ट को आपको ध्यान में रखना है और यहाँ से अक्सर क्वेश्चन क्या करे जाते हैं, पूछ दिए जाते हैं। तो याद कर लीजिए, प्रथम अनु-, प्रथम अनुसूची के अंतर्गत संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र, दूसरी अनुसूची के अंतर्गत वेतन सैलरी का बात किया गया है, तीसरी अनुसूची में ओथ या शपथ के बारे में बात किया गया है, चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों का आवंटन, allocation of seats in Rajya Sabha. तो राज्यसभा में सीटों का आवंटन, किन किन राज्य का कितना कितना सीट राज्यसभा में है, यह जो है चौथी अनुसूची में बात की गई है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, हम लोग आगे चलते हैं।
तो चार अनुसूची तक हम लोगों ने बात कर लिया। पांचवी अनुसूची, पांचवी अनुसूची में S C S T, S C S T के प्रशासन के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित, प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित, नियंत्रण से संबंधित। छठवीं अनुसूची में, छठी अनुसूची, छठी अनुसूची में A M T M, A का मतलब असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित, प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित। तो पांचवी अनुसूची में जो है एस सी एस टी के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित, जबकि छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित। सातवीं अनुसूची में, सातवीं अनुसूची के अंतर्गत सूची के बारे में बात किया गया है, लिस्ट के बारे में बात किया गया है। तो सूची के अंतर्गत तीन प्रकार के लिस्ट दिखाई देते हैं, तीन प्रकार की सूचियां हैं। एक है संघ सूची, यूनियन लिस्ट, राज्य सूची, स्टेट लिस्ट, समवर्ती सूची, समवर्ती सूची, कॉन्करेंट लिस्ट। तो ये तीन प्रकार की सूचियां हैं। इन सूचियों को, लिस्ट को किस अनुसूची में रखा गया है? सातवीं अनुसूची में रखा गया है, सेवेंथ शेड्यूल के अंतर्गत रखा गया है। संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है। संघ सूची के विषयों पर कार्य जो है रूल बनाने का या जो है कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? केंद्र सरकार के पास है। जबकि राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार के पास है। और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य एवं केंद्र दोनों को है, राज्य एवं केंद्र दोनों को है, परंतु केंद्र को ज़्यादा शक्ति प्राप्त है राज्य की तुलना में। तो इस प्रकार तीन प्रकार की अनुसूची, तीन प्रकार की सूचियां हैं, संघ सूची, union list, state list and concurrent list. एक क्वेश्चन और बहुत पूछता है कि समवर्ती सूची को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो समवर्ती सूची को जो है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। तो क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, इसको लर्न कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि समवर्ती सूची को कहाँ से लिया गया है। तो समवर्ती सूची को जो है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। और समवर्ती सूची पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र एवं राज्य दोनों को है, परंतु केंद्र को ज़्यादा शक्ति प्राप्त है राज्य की तुलना में, जबकि राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार के पास है और संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है। आठवीं अनुसूची, आठवीं अनुसूची के अंतर्गत भाषा को रखा गया है, लैंग्वेज को रखा गया है। भाषा कितनी भाषाएं हैं? 22 भाषाओं का उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है। तो आठवीं अनुसूची के अंतर्गत 22 भाषाओं को रखा गया है। नौवीं अनुसूची में, नौवीं अनुसूची के अंतर्गत विशेष उपबंध रखे गए हैं, विशेष उपबंध। दसवीं अनुसूची, दसवीं अनुसूची के अंतर्गत anti defection, anti defection provision या दल बदल, दल बदल अधिनियम, दल बदल अधिनियम, दल बदल अधिनियम या दसवीं अनुसूची को भारतीय संविधान में बावनवां संविधान संशोधन, बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के द्वारा क्या किया गया, जोड़ा गया। तो दसवीं अनुसूची बहुत ही महत्वपूर्ण अनुसूची है। यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि दसवीं अनुसूची या टेंथ शेड्यूल में किस विषय को रखा गया है, तो एंटी डिफेक्शन प्रोविजन या दल बदल अधिनियम को रखा गया है। दल बदल अधिनियम को कब शामिल किया गया भारतीय संविधान में, तो 1985 में शामिल किया गया। किस अमेंडमेंट के द्वारा शामिल किया गया, तो 52 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट या बावनवां संविधान संशोधन अधिनियम 1985 में क्या कर दिया गया, जोड़ दिया गया। नेक्स्ट आते हैं ग्यारहवीं अनुसूची। ग्यारहवीं अनुसूची में हम लोग देखते हैं, ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज के बारे में बात किया गया है। पंचायती राज व्यवस्था, यह पंचायती राज व्यवस्था जो है ग्रामीण क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों में रूरल एरियाज में दिखाई देता है। और जो पंचायती राज व्यवस्था है, इस पंचायती राज व्यवस्था को भारतीय संविधान में तिहत्तरवां संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया। और उन्नीस सौ बानवे में ही पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत कितने विषय रखे गए हैं, तो 29 सब्जेक्ट हैं, 29 विषयों को क्या किया गया है, रखा गया है। इस 29 विषयों पर कार्य करने का राइट जो है पंचायती राज स्तर पर पंचायती राज संस्था को कार्य दिया गया है। तो इस प्रकार ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्था है जो रूरल एरियाज में दिखाई देता है। और इसे कब शामिल किया गया, तो इसको जो है तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा। और कितने विषय रखे गए हैं इसमें, तो 29 विषय रखे गए हैं, 29 सब्जेक्ट रखे गए हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग बारहवीं अनुसूची। बारहवीं अनुसूची के बारे में बात करेंगे। और बारहवीं अनुसूची में नगर पालिका, नगर पालिका, नगर निगम के बारे में बात किया गया है। यह नगर पालिका, नगर निगम अर्बन एरिया से संबंधित होता है। अर्बन एरियाज में आप देखते होंगे सभा, सभासद का चुनाव होता है, वहाँ पे चेयरमैन चुना जाता है। तो उन सब इलेक्शंस के बारे में हम लोग बात करेंगे। और इस बारहवीं अनुसूची को चौहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया। और इसके अंतर्गत जो है 18 विषयों को रखा गया है। एटीन्थ सब्जेक्ट जो है किसके अंतर्गत शामिल है, तो इसे बारहवीं अनुसूची के अंतर्गत 18 विषयों को रखा गया है। तो हम लोगों ने शेड्यूल के बारे में बात किया, अनुसूचियों के बारे में बात किया। तो भारतीय संविधान में वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है, तो 12 प्रकार की अनुसूचियां हैं, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने एक एक करके हर सब्जेक्ट के बारे में बात किया, जिसमें पहली अनुसूची के अंतर्गत संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र के बारे में बात किया, दूसरी अनुसूची में जो है वेतन या सैलरी के बारे में देखा, तीसरी अनुसूची में हम लोगों ने शपथ के बारे में देखा, चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों का आवंटन, पांचवी अनुसूची में एस सी एस टी के एडमिनिस्ट्रेशन एवं कंट्रोल से संबंधित चीज़ों के बारे में, उसके अलावा छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के ट्राइब्स एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन एंड कंट्रोल के बारे में, उसके बाद सातवीं अनुसूची में, सातवीं अनुसूची में हम लोगों ने तीन प्रकार की सूचियों के बारे में बात किया, लिस्ट के बारे में बात किया, जिसके अंतर्गत यूनियन लिस्ट, यूनियन लिस्ट पर जो है कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार के पास है, जबकि राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार के पास और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र एवं राज्य दोनों को है, परंतु राज्य, परंतु केंद्र के पास ज़्यादा शक्ति प्राप्त है राज्य की तुलना में। और एक क्वेश्चन इससे पूछा जाता है कि समवर्ती सूची को भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया है, तो समवर्ती सूची को भारतीय संविधान में ऑस्ट्रेलिया के संविधान से शामिल किया गया। फिर उसके बाद आठवीं अनुसूची के बारे में हम लोगों ने बात किया और आठवीं अनुसूची में हम लोगों ने देखा कि लैंग्वेज के बारे में, भाषा के बारे में बताया गया है, जिसके अंतर्गत 22 भाषाओं को रखा गया है। नौवीं अनुसूची में हम लोगों ने विशेष उपबंध के बारे में बात किया। दसवीं अनुसूची के अंतर्गत दल बदल अधिनियम या एंटी डिफेक्शन प्रोविजन के बारे में बात किया गया है। इस दसवें अनुसूची को जो है भारतीय संविधान में बावनवां संविधान संशोधन 1985 के द्वारा जोड़ा गया, जिसके अंतर्गत दल बदल अधिनियम को रखा गया है। ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत हम लोगों ने पंचायतों के बारे में बात किया, जो रूरल एरियाज में दिखाई देता है। इस पंचायत को या ग्यारहवीं अनुसूची को तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में शामिल किया गया। इसके अंतर्गत उनतीस विषयों को रखा गया है, 29 सब्जेक्ट रखे गए हैं। फिर उसके बाद हम लोगों ने बारहवीं अनुसूची के बारे में चर्चा किया और बारहवीं अनुसूची जो है शहरी निकाय के बारे में है, शहरी क्षेत्रों से संबंधित है, जिसके अंतर्गत नगर पालिका, नगर निगम, म्यूनिसिपैलिटीज के बारे में हम लोगों ने बात किया और इसके अंतर्गत 18 सब्जेक्ट को रखे गए हैं, 18 विषयों को रखा गया है और इसे चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा इसे भी क्या किया गया, ऐड किया गया। तो ये अनुसूची के बारे में हम लोगों ने बात किया। अब इसके अलावा जो है कुछ और टर्मिनोलॉजी है जो आप जो है इस सब्जेक्ट में यूज करते हुए दिखेंगे, तो वैसे टर्मिनोलॉजी को हम लोग क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं, जिसके अंतर्गत हम लोग पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में देखेंगे। फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे अध्यक्षीय सिस्टम के बारे में, प्रेसिडेंशियल सिस्टम के बारे में देखेंगे। फिर उसके बारे बाद हम लोग संघात्मक व्यवस्था के बारे में देखेंगे, एकात्मक व्यवस्था के बारे में देखेंगे। तो आइए सबसे पहले हम लोग जो है पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में बात करते हैं कि पार्लियामेंट्री सिस्टम होता क्या है।
संसदीय व्यवस्था, संसदीय व्यवस्था वर्सेज अध्यक्षीय व्यवस्था या प्रेसिडेंशियल सिस्टम। तो संसदीय व्यवस्था वर्सेज अध्यक्षीय व्यवस्था या parliamentary system versus presidential system के बारे में हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। ये जो दोनों सिस्टम के बारे में बात करेंगे उसके लिए जो आधार होगा, आधार क्या होगा, बेस क्या होगा? आधार यह होगा कि हम लोग देखेंगे विधायिका, विधायिका एवं विधायिका एवं कार्यपालिका के आधार पर, विधायिका एवं कार्यपालिका के आधार पर जो है इनके बीच अंतर को हम लोग समझेंगे कि इनके बीच डिफरेंस क्या है, कि विधायिका एवं कार्यपालिका के आधार पर किस तरीके का अध्यक्षीय व्यवस्था में डिफरेंस दिखाई देता है और किस तरीके का जो है संसदीय व्यवस्था में जो है डिफरेंस दिखाई देता है। तो संसदीय व्यवस्था के अंतर्गत विधायिका एवं कार्यपालिका के मध्य, विधायिका लेजिस्लेटिव एवं एग्जीक्यूटिव कार्यपालिका के मध्य, कार्यपालिका के मध्य के मध्य समन्वय होता है। कार्यपालिका के मध्य क्या होता है? समन्वय होता है, समन्वय होता है। या हम ये कहेंगे कि विधायिका के ही सदस्य, विधायिका के सदस्य, विधायिका के सदस्य कार्यपालिका के सदस्य होते हैं, कार्यपालिका के सदस्य होते हैं, कार्यपालिका के सदस्य होते हैं। तो मैंने बताया कि जो संसदीय व्यवस्था है, संसदीय व्यवस्था में पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या होता है, विधायिका एवं कार्यपालिका के मध्य समन्वय होता है, अर्थात विधायिका के ही सदस्य कार्यपालिका के सदस्य होते हैं, विधायिका के ही सदस्य कार्यपालिका के सदस्य होते हैं, अर्थात विधायिका, विधायिका के प्रति, विधायिका के प्रति कार्यपालिका, कार्यपालिका उत्तरदायी होता है, कार्यपालिका उत्तरदायी होता है, अकाउंटेबल होता है। तो विधायिका एवं कार्यपालिका के मध्य समन्वय होता है, अर्थात विधायिका के ही सदस्य कार्यपालिका के सदस्य होते हैं, या विधायिका के प्रति जो है कार्यपालिका क्या होगा, उत्तरदायी होगा, अकाउंटेबल होगा। इस व्यवस्था में, इस व्यवस्था में हम लोग देखते हैं कि जो वास्तविक शक्तियां होती है और जो नाम मात्र की शक्ति होती है। नाम मात्र का शक्ति, नाम मात्र की शक्ति किसके पास होती है? तो नाम मात्र की शक्ति जो है राष्ट्रपति के पास होता है। नाम मात्र की शक्ति संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति के पास होता है, जबकि वास्तविक शक्तियां, जो वास्तविक शक्तियां होती हैं, रियल जो पावर होता है, वह वास्तविक शक्ति किसके पास होता है? प्रधानमंत्री के पास होता है, पीएम के पास होता है। पीएम के, पीएम जो है मंत्री परिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, मंत्री परिषद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर वास्तविक शक्तियां या प्रधानमंत्री या मंत्री परिषद में निहित होती है, और राष्ट्रपति के पास जो है नाम मात्र की शक्ति होता है। और वास्तविक शक्ति किसमें होती है? वास्तविक शक्ति जो है मंत्री परिषद या प्रधानमंत्री में दिखाई देता है। और इस व्यवस्था में, इस व्यवस्था में जो राष्ट्रपति होता है वह मंत्री परिषद की सलाह पर क्या करता है, कार्य करता है। मंत्री परिषद की सलाह पर राष्ट्रपति क्या करेगा, कार्य करेगा। तो संसदीय व्यवस्था में हम लोगों ने क्या देखा? संसदीय व्यवस्था में हम लोगों ने देखा कि विधायिका एवं कार्यपालिका के मध्य क्या होता है, समन्वय होता है, अर्थात विधायिका के ही सदस्य कार्यपालिका के सदस्य होते हैं, अर्थात विधायिका के प्रति कार्यपालिका क्या होती है, उत्तरदायी होती है। और इस व्यवस्था में पार्लियामेंट्री सिस्टम में वास्तविक शक्तियां जो है मंत्रिपरिषद या प्रधानमंत्री में निहित होती है, जबकि नाममात्र की शक्ति किसमें होती है, राष्ट्रपति या राष्ट्राध्यक्ष में होता है। और राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह पर क्या करता है, कार्य करता है। तो ये हम लोगों ने संसदीय व्यवस्था के बारे में देखा, पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में देखा। और संसदीय व्यवस्था कहाँ पे दिखाई देता है? तो संसदीय व्यवस्था भारत में दिखाई देती है, संसदीय व्यवस्था जो है ब्रिटेन में दिखाई देती है। तो संसदीय व्यवस्था जो है भारत में यही व्यवस्था दिखाई देती है।
जिसको हम लोग पार्लियामेंट्री सिस्टम के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं। तो हम लोगों ने क्या देखा पार्लियामेंट्री सिस्टम में? पार्लियामेंट्री, अगर ऐसा शब्द यूज किया जाए कि भारत एक संसदीय व्यवस्था वाला देश है, स्टेटमेंट सही है या गलत है, तो स्टेटमेंट क्या होगा, सही होगा कि भारत एक संसदीय व्यवस्था वाला क्या है, देश है। इस संसदीय व्यवस्था में जो भारत में राष्ट्रपति होता है वह इलेक्टेड होता है, जबकि ब्रिटेन के संसदीय व्यवस्था में वहाँ का जो राष्ट्राध्यक्ष होती है वह आनुवांशिक होता है, वहाँ महारानी पाई जाती हैं या महाराजा का पद दिखाई देता है। तो हम लोग कहेंगे कि यहाँ पे संसदीय गणतंत्रीय व्यवस्था दिखाई देती है भारत में, जबकि ब्रिटेन में संसदीय राजतंत्रीय व्यवस्था दिखाई देता है, क्योंकि वहाँ के राष्ट्राध्यक्ष का जो है चुनाव नहीं होता, इलेक्शन नहीं होता, वह क्या होता है, आनुवांशिक होता है। जबकि भारत में क्या होता है, राष्ट्रपति का इलेक्शन किया जाता है। तो इसलिए भारत में जो है गणतंत्रीय व्यवस्था दिखाई देता है, जबकि ब्रिटेन में राजतंत्रीय व्यवस्था दिखाई देता है। तो thank you, आज हम लोग का क्लास यहीं तक। कल नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो है प्रेसिडेंशियल सिस्टम के बारे में बात करेंगे, अध्यक्षीय व्यवस्था के बारे में बात करेंगे। Thank you.